प्यारे छात्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम के वगिता है, मैं T.S.M.S. कुणड़ा पाक में हिंदिया ध्यापिका हूँ। आज मैं आपको कुछ छोटे-छोटे प्रश्वी पूछू हूँ। आप उनके उत्तर देने की पूशिश केंगा। ठीक है? देखिए, यह क्या है? बिल्कुल सही कहा, यह क्या है? घड़ी है, हैना? घड़ी हम किस लिए देखते हैं? हाँ, समय जानने के लिए घड़ी देखते हैं, हैना? इस वक्त समय क्या हो रहा है? बिल्कुल सही कहा, एक बच कर 20 मिन्ट हो रहा हैं, हैना? तो इस प्रकार समय का हमें पता चला घड़ी से हमने समय का पता लगा लिया अब प्रशन समय का परियाँची शब्द क्या है? काल है ना? बिल्कुल सही कहा आपने समय को हम काल भी कहते हैं तो आज हम काल की बारे में जानकारी आसिल करेंगे सबसे पहले काल की याख्या इस प्रकाल कर सकते हैं कि क्रिया के जिस लूप से कारे के होने के समय का पता चले उसे काल कहते हैं जैसे कि उधारन के लिए प्रदिप पढ़ रहा है रमेश कर दिली जाएगा मेडम पढ़ा रही थी ये तीन वाक्य है इसमें पढ़ रहा है दिली जाएगा पढ़ा रही थी इनसे हमें कुछ क्रिया समझ में आ रही है अब वो कब हो रहा है कैसे हो रहा है इसका भी पता चल पढ़ा रहा है बोले तो अभी क्रिया चल रही है और कल दिल्ली जाएगा याने फ्यूचर में जाएगा और क्रिया नहीं हुई है और पढ़ा रही थी बोले तो अभी क्रिया हो चुकी है क्रिया के जिस रूप से यह पढ़ा चले की काम अभी हो रहा है उसे वरतमान काल की व्याख्या याने परिभाशा क्रिया के जिस रूप से यह पता चले की काम अभी हो रहा है उसे वर्तमानकाल कहते हैं उधारन राम अभी अभी आ रहा है वर्षा हो रही है इन दो वाक्यों में क्रिया जो है अभी चल रही है वर्षा हो रही है बोले तो complete नहीं हुआ और राम आ रहा है अभी अभी आ रहा है वो आके नहीं रुका इसलिए उसे हम कहेंगे यह वरतमानकाल की व्याख्या है अब हम वरतमानकाल के जो 5 प्रकार है उनके बारे में जानाएंगे वर्तमानकाल के भेद पांच है सामाने वर्तमानकाल, अपूर्ण वर्तमानकाल, पूर्ण वर्तमानकाल, संधिक्द वर्तमानकाल, संभावे वर्तमानकाल इस प्रकार ये पांच प्रकार है सबसे पहले हम जानते हैं सामाने वर्तमानकाल की परिभाशा क्रिया के जिस रूप से कारे की पूर्णता और अपूर्णता का पता चले उसे सामाने वर्तमानकाल कहते हैं जिन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते है, ता हूं, ती हूं, आधी आते हैं उसे सामाने वर्तमानकाल कहते हैं उधारन के लिए राम घर जाता है वह गेन खेलता है सीता पड़ती है इन वाक्यों में जाता है खेलता है पड़ती है इस प्रकर जो है क्रिया अभी पूरी नव होने की हमें जानकारी मिल रही है तो क्या हो गया सामने वर्तमान का हुआ इस प्रकर हम वाक्य से जान सकते कि यह कोई सा काल का वाक्य है दूसरा है उसके बाद का अपूर्ण वर्तमान काल यानि तातकालिक वर्तमान काल भी उसे कहते हैं अपूर्ण का अर्थ होता है अधुरा क्रिया के जिस रूप से कारे के लगातार होने का पता चलता है उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं जिन वाक हूँ आदि आते हैं उसे अपूर्ण वर्तमानकाल कहते हैं यह उसकी परिभाशा हो गई उधारन देखिए वाक्यों में शाम गेंद खेल रहा है वह घर जा रहा है अनिता गीत गा रही है रमश लिख रहा है इन वाक्यों में इस प्रकार हम अपूर्ण वर्तमानकाल के वाक्यों को पहे जा सकते हैं। तीसरा प्रकार है पूर्ण वर्तमानकाल। इसकी परिवाशा हम इस प्रकार कह सकते हैं। क्रिया के जिस रूप से कारे के अभी पूरे होने का पता चलता है। उसे पूर्ण वरतमानकाल कहते हैं इसमें हमें कारे की पूर्ण सिद्धी का पता चलता है इसमें हमें क्रिया के व्यापर के ततकाल पूरे होने के बारे में पता चलता है जैसे कि उधारन के लिए मैंने फल खाये हैं उसने गेन खेली है वह खाया है इसमें जो खाने की जो क्रिया है वह अभी अभी पूरी हुए है तो पूर्न वर्तमानकाल ऐसा हम उसे कह सकते हैं चौथा प्रकार है संदिक्द वर्तमानकाल क्रिया के जिस रूप से वर्तमानकाल क्रिया के होने या करने पर शक हो उसे संदिक्त वर्तमानकाल कहते हैं अर्थात जिन वाक्यों के अंत में होता होगा, होती होगी, होते होंगे, आते होंगे, जाते होंगे इस प्रकार जो है अंत में शब्द आते हैं तो उसे हम कहते हैं संदिक्त वर्तमानकाल उदारिन के लिए सवीता पत्र लिखती है होगी वह गाता होगा राम खाता होगा रमेश जाता होगा ऐसे वाक्यों में देखिए लिखती होगी गाता होगा खाता होगा जाता होगा याने इसलिए इसे संदिग्द वर्तमानकाल कहते हैं। उसके बाद अंतिम प्रकार है संभावे वर्तमानकाल। संभावे वर्तमानकाल के परिभाशा होगी। संभावे का अर्थ होता है संभावित या जिसके होने की संभावना हो। इससे वर्तमानकाल में काम के पूरे होने की संभावना होती है उसे संभावे वर्तमानकाल कहते हैं उदारन के लिए वह आया हो, वह लौटा हो, वह चलता हो, उसने खाया हो यानि इसमें संभावता होती है यहां पर भी पूरी तरह से क्रिया complete हो चुकी है इसा नहीं बोल सकते हैं इसलिए इसे हम संभावे वर्तमानकाल कहते हैं इसके बाद हम देखते हैं भविशकाल के भेद ठिक हैं? बविशतकाल याने क्रिया के जिस रूप से क्रिया के आने वाले समय में पूरा होने का पता चले उसे बविशकाल कहते हैं इससे आगे आने वाले समय का पता चलता है जिन वाक्यों के अंत में गा, गे, गी आदे आते हैं वे बविशकाल होते हैं उधारन के लिए मैं कल विद्या ले जाओंगा दूसरा है खाना कुछ देर में बन जाएगा याने क्रिया पूरी नहीं हुए है कल की बाद कल याने तुमारो कल का मेनिंग दो प्रकार से होती है यस्टर्डे और तुमारो लेकिन हिंदी में कल याने वाक्य के अनुसार जाओंगा आओंगा ऐसे जब आते हैं तो समझ लेना कि तुमारो और गया था आया था भूत काल में होगा तो वह यस्टर्डे ऐसा समझना तो यहाँ पे मैं कल विद्या ले जाओंगा जाओंगा याने क्रिया पूरा नहीं हुआ बन जाएगा खाना कुछ देर में बन जाएगा याने पूरा नहीं हुआ इस प्रकार हमें भविश्य में होने की बात बता रहे हैं इन वाक्यों से इसलिए वह भविश्यकाल समझना हमें अब भवशकाल के तीन भेद है, सामाने भवशकाल, संभावे भवशकाल, हे तू हे तू मत भवशकाल, हैना इस प्रकार ये तीन प्रकार है, सबसे पहले देखते हैं सामाने भवशकाल की वैख्या, क्रिया के जिस रूप से क्रिया के सामाने रूप का भवश्य में होने का प ए गाएगी ए गे आधी आते हैं उन्हें सामाने भवशका कहते हैं इससे क्रिया के भविश्य में होने का पता चलता है उधारन के लिए वह खाना खाएगी बच्चे खेलने जाएंगे वह घर जाएगा इसमें जाएगी जाएंगे जाएगा यह जो अंतिम क्रिया बता रही हैं कि वह पुरा नहीं हुआ क्रिया उसे पुरा होना है आगे इसलिए उसे हम भर्षकार कहते हैं इसके बाद दूसरा प्रकार है क्रिया संभावय या संदिक्द भर्षकार यह दोनों संभावय था संदिक्द था एक ही जैसे समझला हमें उसकी परिवाश्य देखिए क्रिया के जिस रूप से अगे कारे होने या करने की संभावना का पता चले उसे संभावय भर्षकार कहते हैं इसमें क्रियाओं का निश्चित पता नहीं चलता इसमें भविश्य में किसी कारे के होने की संभावना होती है उधारन के लिए शायद कर सुनिल आगरा जाए शायद आज वर्षा हो शायद चोर पकड़ा जाएगा परिक्षा में शायद मुझे दो अंक प्राप्त हो इस प्रकार संभावता वो डेफिनिट नहीं कह रहा है इन वाक्यों से हमें जानकर पूरी होने की नहीं मिल रहे इसलिए उसे हमें क्या कहना चाहिए संभावय या संदिक्द भविशकाल कहना चाहिए तीसरा प्रकार है हेतू हेतू मत भविशकाल क्रिया के जिस रूप से एक कार्य का पूरा होना दूसरी आने वाने समय की क्रिया पर निर्बर हो उसे हेतू हेतू मत भविशकाल कहते हैं इसमें एक क्रिया दूसरी पर निर्बर होती है यदि छुट्टियां होगी तो मैं आगरा जाओंगा यह एक उदारन है इसमें देखिए वह भैश्यकाल जो है हे तो बता रहा है यदि यदि अगर यदि छुट्टियां होगी तो मैं आगरा जाओंगा यदि छुट्टि होगी तो ही वह जाएगा नहीं होगी तो नहीं जा सकता यह आपे सम डिफिनिट नहीं है फ्यूचर में होने वाली क्रिया के बारे में बता रहा है अगर तुम मेहनत करोगे तो फल अवश्य मिलेगा वह आये तो मैं जाओं वह कमाये तो मैं खाओं यह सब उधारन है दूसरे उधारन में भी अगर वह मेहनत करेगा तो उसका फल उसे आवश्य मिलेगा यह संभावना बता रहा है उसका हे तू बता रहा है अगर काम के साथ मेहनत के साथ उसके फल का हे तू है यहां तीसरे उधारन में देखिए वह आये तो मैं जाओं वह आएग उस क्रिया पर दूसरा क्रिया डिपेंड है उस पर आधारित है आगर पहले क्रिया नहीं होगी तो दूसरी क्रिया होने की संवालों नहीं है इसलिए इसे हे तू है इसमें पहले क्रिया और दूसरी क्रिया में जो हे तू बताया गए हे तू यानि उद्देश फल पाने का को हेतू बता रहा है, उदेश बता रहा है, इस प्रकार हमें हेतू, हेतू मत भविश्यकाल के बारे में जानना है, इन वाक्यों को समझ कर हमें उसका परिभाशा को समझना होगा, ठीक है? इस प्रकार आज हमने वर्तमानकाल और भविश्यकाल के प्रकार जाने है प्यारे छात्रों आज का आपका ग्रह कार्य है काल का अर्थ क्या है जानकर लिखना और काल के भेद, वर्तमानकाल के भेद, भविश्यकाल के भेद कितने है वो जानकर अपने अपने उत्तर पुस्तिकाओं में लिख कर रखेगा प्यारे छात्रों, इस प्रकार हमने आज वर्तमानकाल और वर्तमानकाल के पांच भेद, सामान्य वर्तमानकाल, अपूर्ण वर्तमानकाल, पूर्ण वर्तमानकाल, संदिक्द वर्तमानकाल और संभाव्य वर्तमानकाल इस प्रकार पांच प्रकार हमने पढ़े, उसके साथ ही भविशकाल और भविशकाल के तीन प्रकार उसमें सामाने भविशकाल, संभावय भविशकाल और हेतु हेतु मत भविशकाल इस प्रकार तीन हमने भविशकाल के प्रकार पड़े हैं आशा करती हूँ, आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा पार्ट्स अच्छे से समझ में आयागा फिर से मिलते हैं अगली कक्षा में बहुत बहुत धन्यवाद